रास्टवादी कॉंग्रेस पार्टी वे ग्राम स्तरिय भवन निर्मान समन्वे स्मीती के अध्यक्ष रविंदर सिंग डोक्रा आज गवाडू पंचायत के बाड नंबर एक की आंगुणवाडी केंद्री की नीप पत्तर रख करने भवन के निर्मान की शुरुआत की गवाड तलफेक की विगत कई वर्षों से अंगुणवाडी केंद्री युवा मंडल के कमरे में चल रहा था जिसकारन काफी परिशानी होती थी थी था गाउं में सड़क के नस्दीक अपनी जमीन देने को कोई तेयार नहीं था आंगुणवाडी वर्कर वो समीती के सचिव निशा देवी ने बताया कि जब उन्होंने रविंद्य सिंग डोगरा से इस बारे में बात की तो डोगरा ने सड़क के पास वाले चार मरले अपनी जमीन गाम की बच्चों के लिए आंगुणवाडी के लिए दान कर दी जमीन की पेमाईश से लेकर अन्यसारी कागसी कारवाही पूरी करने के बाद सीडीपियो दफ्तर टौने देवी में जमा करवा दी गई थी जिसके बास मनवे सतरकता कमेटी का गठन किया गया जिसमें सरफ सहमती से रविंद्य सिंग डोगरा को ही कमेटी का अध्यक्ष गा के बाद मैंने इस गाउं की कमेटी बनाई और कमेटी वालों ने कहा कि सीडीर विंद्य सिंग डोगरा जमीन दान की इसलिए उनको इस कमेटी का परधान बनाया जाएगा और आज भवन रवान के लिए मैंने इस भवन रवान के लिए भवन रवान के आज दुगाटन किया दोगरा ने बताया कि कमेटी का अधिक्ष बनने के बाद उन्होंने और निशा देवी ने कमेटी सदस्यों के साथ मिलकर एक खाता भार्ती स्टेट बैंक में कमेटी के नाम से खोल दिया है जिसमें सीडीपियो टॉनी देवी कल्यान सिंग और अबजरवर्क सुकरने देवी की मदद से पैसा मनजूर करवाया गया है और पहले किस्त एक लाग रुपे की खाते में पहुँच गया है इसलिए सर्व सहमती से सिला नियास नवरात्रों में कर दिया गया इस मौके पर बाट पंच संसार चंद निशा देवी, शुमना देवी, कंचना देवी, पुषपा देवी, संदला देवी, परवीन कुमार, करम सिंग परदीप चंद, परमीला पूजा कुमारी, लक्ष्मी देवी आदिस दस से उपस्तित रहे अंगनबाडी का उद्गाटा नम नहीं किया है आज, क्योंकि हमारे वार्ड नमबर एक के अंदर दो अंगनबाडी हैं, एक अंगनबाडी के लिए तो जगा थी, दूसरी अंगनबाडी के लिए लोहों के पास जगा नहीं थी, इस विए से प्रशाशन ने बोला था कि और काम शुरू कर दिये